नमस्कार, वॉर ऑफ स्टेट देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव को लेकर हर दल जीत का दावा कर रहा है। विरोधियों को पटकनी देने के लिए हर तिगड़म अपनाई जा रही है। उधर टिकट बंटवारे का दौर भी आखिरी चरण में पहुंच गया है। टिकट पाने के लिए पाला बदल समेत अन्य पैतरे आजमाए भी जा रहे हैं। इस बीच आज कांग्रेस ने सुबह 23 उम्मीदवारों की दूसरी सूची जारी करके अपने पत्ते खोल दिए हैं। पर बताया जा रहा है कि Rahul Gandhi अपनी ही पार्टी से काफी ज्यादा नाराज है। Rahul Gandhi को लेकर यहां तक दावा किया गया कि वो कांग्रेस की एक अहम मीटिंग से बीच में ही गुस्सा होकर बाहर चले गए। राहुल की नाराजगी की वजह महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के कांग्रेस के रवैये पर है और वो टिकट बंटवारे से काफी नाराज है। Rahul Gandhi कांग्रेस नेताओं की तरफ से बनाई गई प्रत्याशियों की लिस्ट से भड़क उठे हैं। Rahul Gandhi ने इसे पक्षपातपूर्ण बताया है, जिसमें कुछ अक्षम नेताओं को भी टिकट बंटवारे में ज्यादा इंपॉर्टेंस मिली है। तो आखिर क्यों भड़के Rahul Gandhi, क्या चल रहा है महायुति और महाविकास अघाड़ी में, बताएंगे आपको। इस पर चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और executive editor Rajiv ji. Sir, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, महाराष्ट्र चुनाव से जुड़ी क्या लेटेस्ट अपडेट है आपके पास?
देखिए, लेटेस्ट अपडेट ये है कि कांग्रेस पार्टी चुनाव से पहले ही हार इन लोगों ने स्वीकार कर लिया है, यही लग रहा है। अगर ऐसा नहीं होता तो Rahul Gandhi बीच मीटिंग से भाग के नहीं गए होते। आपने सीधे सीधे, अच्छा दो एक दो बात कहना जरूरी है इस मीटिंग को लेकर के। अभी कुछ देर पहले कांग्रेस पार्टी की तरफ से बाकायदा बताया गया फोन कर करके टेलीविजन रिपोर्टर्स को कि बकवास है, कहां से आपने खबर,
बाला साहब थोराट कह रहे हैं कि नहीं नहीं गलत खबर है, कोई नाराजगी नहीं।
कोई नाराजगी नहीं। भाई ये तो कल रात में ही खबर आ गई थी, कल रात में ही ब्रेकिंग न्यूज चल रहा था, नौ साढ़े नौ बजे के आसपास ब्रेकिंग न्यूज, या हर चैनल पे गुस्से से वो बाहर निकले। भाई आप बताओ, मीटिंग के लास्ट तक थे या नहीं थे? रिपोर्टर्स बाहर थे, वो सामने से निकले और उनके जाने के एक घंटे बाद तक मीटिंग चलती रही, तो क्या मतलब है इसका? दो ऑब्जेक्शन Rahul Gandhi ने उठाए। एक कि लिस्ट में जो है वो भाई भतीजावाद नजर आ रहा है, लोग जो है अपने अपने हिसाब से अपने अपने पसंदीदा लोगों को आपने टिकट दे दिया। और दूसरा ये पूछा कि विदर्भ और मुंबई के अंदर uddhav thackeray को इतनी सीटें क्यों दे दी?
ये जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको जो करना है आप करें, हमें बता दीजिए कि हमें कहां जाकर के क्या भाषण देना है, आप हमारा प्रोग्राम तय कर दो, हम जाकर के चले आएंगे। This is what he said. तो कई सारे सवाल खड़े हो रहे हैं, भाई मल्लिकार्जुन खड़गे वहां क्या कर रहे थे जब सारा डिसीजन, सारी बातें Rahul Gandhi की ही चलनी है, तो पार्टी में बाकी लोग क्या कर रहे हैं? तो इसका मतलब ये है कि कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष नाम के हैं मल्लिकार्जुन।
वैसे आज उनको दो साल उनके अध्यक्ष के रूप में पूरे भी हो गए हैं।
मुबारकबाद हो उनको कि भाई दो, दो साल तक वो गांधी परिवार को जो है वो खुश रखने में कामयाब रहे, अदरवाइज वो कब के निपट गए होते। तो एक तो ये कहानी हुई। अब दूसरा ये कि मामला फंसा हुआ वही तैंतीस सीट, जो कल मैंने कहा आज फिर कह रहा हूं, ये तैंतीस सीट का जो सोल्यूशन ये दीपावली के बाद आना है, दीपावली के बाद आने वाला है। और अभी ऑलरेडी कांग्रेस पार्टी की जो दूसरी लिस्ट आई है, आपने बताया वहां नाना पटोले अपना बाल खुजा रहे हैं कि सब तरफ से उनको नाराजगी की जो है के फोन आ रहे हैं कि ये किसको दे दिया, हमें देना था, हमें ये करना था। तो ये सारी चीजें जो हो रही है, और हकीकत में क्या है, जो ग्राउंड सिचुएशन क्या है, ग्राउंड सिचुएशन हरियाणा में जिस तरीके से था वो तो कतई नहीं है, लेकिन हरियाणा का जो रिजल्ट आया है उससे भी बदतर स्थिति महाराष्ट्र के अंदर। महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी, शिवसेना शिंदे गुट और अजीत पवार का ये जो गठबंधन है, ये एक क्लीन स्वीप की तरफ बढ़ रहा है।
बिल्कुल सर, तो क्या हुआ ऐसा मीटिंग में कि अचानक से Rahul Gandhi उठ गए, भड़क गए और मीटिंग छोड़ के ही चले गए?
एक ही बात हुई है, वहां मीटिंग में कोई ऐसी खास बात नहीं थी और न ही Rahul Gandhi के दिमाग में ये था कि भाई भतीजावाद हो रहा है टिकट बंटवारे में, या Rahul Gandhi के दिमाग में ये था कि वहां पर विदर्भ में या मुंबई में शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट को ज़्यादा सीटें क्यों दे दी गई। एक ही बात दिमाग में Rahul Gandhi को था और उनके टीम के लोगों ने यही समझाया, uddhav thackeray जिस तरीके से परेशान हैं, Rahul Gandhi भी परेशान हैं। तो Rahul Gandhi की परेशानी इसी बात को लेकर है कि अभी के सिचुएशन में जो कांग्रेस बैकफुट पर आई है, यानी कि सबसे बुरे दौर में कांग्रेस महाराष्ट्र के अंदर है। 2014 के चुनाव में भी दो सौ सड़सठ सीटों पर कांग्रेस चुनाव लड़ी थी। 2019 में भी शरद पवार के साथ जब गठबंधन था 125 सीटों पर कांग्रेस चुनाव लड़ी थी। और अभी ऐसे फंसा दिया शरद पवार ने कि पचासी सीटों पर चुनाव लड़ रही है, तो ये किसके ऊपर जाएगा, ठीकरा किसके ऊपर फोड़ा जाए? अब ये समस्या तो कांग्रेस के अंदर है कि कांग्रेस के नेता ये सवाल पूछेंगे ग्राउंड में काम करने वाले कि हम इतने कमजोर कैसे हो गए, सारे फैसले तो दिल्ली से लिए जा रहे हैं। और आप अगर ये सवाल उठा रहे हो कि विदर्भ में सीटें कम दी गई, तो ये Rahul Gandhi को खुद से सवाल पूछना चाहिए। विदर्भ की बात पर ही तो नाना पटोले अड़े हुए थे कि वहां कांग्रेस को ज्यादा सीटें मिलेगी, और ये सारा ओवरऑल कांग्रेस को जो पहले कह रहे थे कि 150 से ज्यादा सीटें, फिर 125-30 सीटें, फिर 105-10 पर टिक गए, ये सारा जो कैलकुलेशन था वो नाना पटोले को था। और कैसे अचानक से आपने पाला बदल लिया, नाना पटोले को साइड करके बाला साहब थोराट को ले आए, इसलिए ना क्योंकि नाना पटोले खुद विदर्भ रीजन से हैं और वहां पर वो देख रहे थे कि कांग्रेस को ज्यादा सीटें लड़नी चाहिए। पिछली बार के चुनाव में शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी का गठबंधन था, तो भारतीय जनता पार्टी 50 सीटों पर चुनाव लड़ी थी, शिवसेना केवल 12 सीटों पर चुनाव लड़ी थी। अब इस बार शिवसेना ज्यादा सीटें किस आधार पर मांगेगी और कुछ सीटों पर दावेदारी किस आधार पर उसकी होगी, ये नाना पटोले वहां की स्थितियों को देखते हुए बता रहे थे, क्योंकि वो पहले भारतीय जनता पार्टी में थे, 2018 में तो कांग्रेस में आए हैं, तो इसलिए नाना पटोले को साइडलाइन करने में तो Rahul Gandhi की भूमिका, इनके इशारे के बिना कुछ हो ही नहीं सकता। अब समस्या क्या हुई कि ये पूरे कांग्रेस को बदलती हुई समीकरण और जो बैकफुट पर आई है उसकी जिम्मेदारी किसको दी जाए, ठीक रहा किसके ऊपर फोड़ा जाए, तो ये बताना जरूरी था कि Rahul Gandhi तो बड़े नाराज हैं। अब Rahul Gandhi नाराज हैं, फिर भी अगर महाराष्ट्र के लीडर ये फैसला ले रहे हैं तो Rahul Gandhi को अभी कांग्रेस छोड़कर अपनी पार्टी बना लेनी चाहिए।
नहीं, अगर Rahul Gandhi वाकई में नाराज है तो क्या उनकी नाराजगी को दूर किया जाएगा?
देखिए, नाराज हैं ही नहीं तो फिर नाराजगी दूर करने की बात कहां से आती है? ये तो सिर्फ कहा इसलिए गया क्योंकि उनको बताना है कि देखो महाराष्ट्र में जो हुआ है उसकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर नहीं है, ये महाराष्ट्र के नेताओं ने, ये महाराष्ट्र के लीडरशिप ने कांग्रेस का ऐसा किया है और कल होके चुनाव में हार होगी तो मेरी जिम्मेदारी नहीं है, हरियाणा की तरह हम लोकल लीडर पर ठीकरा फोड़ देंगे। तो ये पूरा तैयार किया गया, पृष्ठभूमि तैयार की गई मीटिंग की, और उसके बाद बाहर में कह दिया गया। अब सबसे बड़ी बात यह है कि इस बात के लिए जिम्मेदारी अगर बाला साहब थोराट की होगी तो वो सामने आकर कह रहे हैं नहीं नहीं ऐसी कुछ बात नहीं है, हमारे ऊपर जिम्मेदारी ना आ जाए, क्योंकि उसके बाद तो आप ही बाहर निकलेंगे। तो स्थितियां ऐसी बन गई कि ये लोग अब Rahul Gandhi को अभी से सुरक्षित करने लगे हैं। इसका मतलब है कि कांग्रेस या फिर पूरे अघाड़ी महाराष्ट्र में बुरी तरह से हारने वाली है।
मतलब, अ, चुनाव के पहले ये हार को स्वीकार इन्होंने कर लिया। सर, uddhav thackeray कहाँ है, क्या रणनीति बना रहे हैं? और sharad pawar को लेकर खबर आ रही है कि वो समाजवादी पार्टी से बातचीत करेंगे।
देखिए, uddhav thackeray अभी अपने बेटे को मैनेज करने में जुटे हुए हैं। वहां वर्ली के अंदर इनका मामला फंस गया है। वो इस तरीके से फंस गया है क्योंकि बहुत ही दमदार और बड़ा ही सोबर चेहरा वो मिलिंद देवरा के रूप में शिंदे साहब ने मैदान में उतार दिया। कल खबर आई थी, फिर बीच में ये खबर आई कि नहीं वो नहीं लड़ेंगे, लेकिन आज ये फाइनल हो गया कि एक बहुत ही बड़ी लड़ाई, जो कह सकते हैं कि मुंबई के अंदर जो सबसे बड़ी जो बैटल होने जा रहा है वो मिलिंद देवरा और वर्सेस उद्धव ठाकरे। अब मिलिंद देवरा क्यों? अच्छा, दूसरा क्या है कि अगर ये आदित्य ठाकरे हार गए तो उद्धव ठाकरे किसको क्या मुंह दिखा पाएंगे? ये इसलिए टेंशन है, इसलिए सारा फोकस उधर से छोड़ो, बेटे को कैसे जिताना है ये फोकस जो है वो प्राइम सबसे पहला क्राइटेरिया। वो फोन पे बात कर रहे हैं, उन लोगों से भी बात कर रहे हैं कि जिससे वो बात कि भाई कम से कम परिवार वाला मामला छोड़ दो, परिवार वाला मामला छोड़ दो। आप देखिए किस तरह से राज ठाकरे से भी बातचीत हो रही थी, सबसे बात हो रही थी। ये खबर आ रही है कि शिंदे साहब तक ये खबर पहुंचाएंगे, भाई इतना राजनीति में पर्सनल मत हो जाओ, मेरे बेटे को छोड़ दो। लेकिन लड़ाई तो लड़ाई है। अब क्या है दिक्कत इसमें? ये कांग्रेस वाले भी मजे ले रहे हैं, ये एनसीपी वाले भी मजे ले रहे हैं कि बहुत आपने ब्लैकमेल किया, अब जरा अब इससे क्या होगा, उद्धव ठाकरे का 50% एनर्जी वो अपने बेटे के कंस्टिट्यूएंसी में लग जाएगा, बाकी कुछ नहीं सूझेगा इनको। दूसरी दिक्कत क्या है कि अविश्वास। मिलिंद देवरा कांग्रेस पार्टी के एक स्टार के रूप के वो लीडर थे, वो बड़ा नाम है, बड़ा सोबर चेहरा है इनका। अपर स्टाटा में बहुत वहां की मीडिया हो, सारे लोग, कोई आदमी मिलिंद देवरा के बारे में कोई आदमी जो मिला है वो आज तक बुराई नहीं कर सकता।
अब मुंबई के अध्यक्ष रह चुके हैं।
और मुंबई के अध्यक्ष रह चुके हैं वो। तो अब आप देखिए कि क्या मामला फंस रहा है कि वो भी कांग्रेस का भी वोट लेकर के आ जाएंगे, शिवसेना का वोट भी फटेगा, BJP का वोटर भी जो है वो जाएगा। तो ये मामला उनका फंसा है बड़ा ही विचित्र स्थिति में। और सबसे बड़ा नुकसान जो हो रहा है, ये मिसकैलकुलेशन हो गया है उद्धव ठाकरे से कि एंटी इनकम्बेंसी। मैं देख रहा था बहुत सारे जो आजकल पब्लिक ओपिनियन और ये उस तरह के जो न्यूट्रल लोग हैं उनका मैं देख रहा था, ये सारे लोग बोल रहे हैं कि भाई कौन है ये आदित्य ठाकरे?
<laughs> चेहरा पहचानते भी हैं या नहीं?
नहीं, वो वो कटाक्ष में पूछ रहे हैं कि कौन है ये, पांच साल में तो इधर आया नहीं, पांच साल में तो आप आए नहीं। अरे भाई, प्रधानमंत्री को बनारस बार बार जाना होता है, ये सीखना चाहिए हर बड़े नेता को कि आपको अपनी कंस्टिट्यूएंसी बचाने के लिए चाहे आप एक ग्लोबल लीडर ही क्यों ना हो, बनारस को आपको सिक्योर करके चलना पड़ेगा। सीखना चाहिए Rahul Gandhi से कि पैर के नीचे से जो है अमेठी निकल गई, पता ही नहीं चला। आपने इतना बड़ा मिस्टेक किया, पांच साल तक लोग वहां ढूंढ रहे हैं कि आने दो। हाँ, जो हार्डकोर आपके समर्थक हैं, वो समर्थक जो हैं वो कह रहे हैं कि नहीं ठीक है, हम देंगे वोट, बाला साहब के परिवार का है, लेकिन इनकी संख्या बहुत ही कम है। तो यहां अब क्या, अब बेटा का कैंडिडेचर फंस गया है मामले में, अब कौन किसके लिए क्या लड़ रहा है, अभी देखिएगा सारा कूल डाउन हो जाएगा और उद्धव ठाकरे अपने बेटे के लिए सारा एनर्जी वो लगाने वाले हैं। और इसीलिए अभी जो बाकी क्षेत्रों में, अभी देखिएगा, अभी मैं दिवाली के बाद फिर टोन डाउन भी हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, Congress पार्टी के पीछे जाएंगे ये लोग कि भाई अपने कार्यकर्ताओं को कहना कि मेरे बेटे को वोट कर दे, ऐसा नहीं कि अपने पूर्व अध्यक्ष को जाकर के वोट करके चला।
बिल्कुल। और सर, पीएम मोदी कहते भी थे कि इन सब की पहली प्राथमिकता ये है कि पहले बेटे को सेट करो, उसके बाद कुछ करो। अब जिस तरह से सर ने समझाया, आदित्य ठाकरे के लिए ये चुनाव कितना अब मुसीबत भरा रहने वाला है, क्या आदित्य ठाकरे अपनी सीट भी बचा पाएंगे या नहीं बचा?
देखिए, ये समस्या तो पहले से उद्धव ठाकरे के साथ थी कि आदित्य ठाकरे चुनाव जीत पाएगा कि नहीं, इसलिए ही उन्होंने राज ठाकरे से बात की थी कि तुम कोई कैंडिडेट मत उतारो, हम तुम्हारे बेटे अमित ठाकरे के लिए अपने तरफ से व्यवस्था कर देंगे। माहिम में पड़ता है और माहिम से चुनाव लड़ रहे हैं और अमित ठाकरे का जो क्षेत्र है उसी में मातोश्री भी पड़ता है, मतलब वो शिवसेना का गढ़ रहा है और उस क्षेत्र में अगर उद्धव ठाकरे को वोट देना होगा तो वो भी अमित ठाकरे को दे या फिर अपने प्रत्याशी को दे। तो इस बात के लिए राज ठाकरे को मना रहे थे कि कम से कम अपने कार्यकर्ताओं को कहो आदित्य ठाकरे के लिए काम कर ले, वहां पर वहां कैंडिडेट मत खड़ा करो। यानी कि आदित्य ठाकरे का चुनाव फंसा हुआ था और इसलिए शाइना एनसी भारतीय जनता पार्टी के नेता, उन्हें भी कहा जा रहा था कि अगर कोई बड़ा कैंडिडेट नहीं मिलता है, यानी कि अगर देवड़ा चुनाव नहीं लड़ते हैं तो भारतीय जनता पार्टी साइना एनसी को शिंदे सेना में शामिल करके उनको चुनाव लड़वाने की बात कर रही थी। ऐसा भारतीय जनता पार्टी, अजीत पवार की पार्टी और शिंदे के साथ ऐसा हो रहा है कई जगहों पर। एक पूर्व सांसद को अजीत पवार की पार्टी में शामिल करवाया। मीडिया में बहुत खबरें चलने लगी कि देखो शिंदे, ये भारतीय जनता पार्टी को झटका लग गया क्योंकि पूर्व सांसद ने अजीत पवार की पार्टी ज्वाइन कर ली। लेकिन बात क्या हुई, उन्होंने सीधे आकर कहा कि देखो भाई ये को, ये भारतीय जनता पार्टी के कोटे में सीट नहीं जा रही थी, ये अजीत पवार की एनसीपी में जा रही थी, इसलिए हमने एनसीपी ज्वाइन करके इस चुनाव लड़ना स्वीकार कर लिया। अब ऐसे तीन चार नेता और हैं जो भारतीय जनता पार्टी के हैं, लेकिन चाहे तो उद्धव ये शिंदे सेना में या फिर अजीत पवार की पार्टी में, उन लोगों को उन कोटे में सीट मिली है। तो भाजपा ने कहा कि मेरा नेता ले जाओ, तुम अपना सिंबल रखो।
राइट,
तो ये इन लोगों के बीच कोऑर्डिनेशन चल रहा है। अब उसी में आदित्य ठाकरे के लिए समस्या कैसे पैदा हो गई, क्योंकि इन लोगों ने ही शुरुआत की एकनाथ शिंदे के साथ, भारतीय जनता पार्टी के साथ वैसी राजनीति करना। पहली बार जब एकनाथ शिंदे ने पार्टी अलग की थी तो उस समय जब इन्होंने एक मामला दायर किया था कि भारतीय जनता पार्टी के साथ हम सरकार बना रहे हैं, लेकिन हमने शिवसेना नहीं तोड़ी है, जो पंद्रह विधायक बचे हुए हैं वो बागी विधायक हैं। तो उसमें जब उनकी सदस्यता खत्म करने की मांग की गई थी, उसमें आदित्य ठाकरे का नाम नहीं था। एकनाथ शिंदे ने कहा था नहीं, बाला साहब ठाकरे के परिवार को एक्सक्लूड कर देते हैं। लेकिन आगे जब उद्धव ठाकरे ने उसे मतलब एकनाथ शिंदे को विधानसभा सदस्यता खत्म करने की मांग की, तो उसके बाद दोनों में टसल शुरू हो गया। अब स्थिति यह हो गई है कि आदित्य ठाकरे को भी हराने की कोशिश की जा रही है। मतलब मुंबई में अगर आदित्य ठाकरे फंसे रहेंगे तो उद्धव ठाकरे दूसरे मुंबई के क्षेत्र में, कोंकण में, कल्याण में कहां से प्रचार कर पाएंगे, ये बड़ी बात हो चुकी है। और ऐसे भी उद्धव ठाकरे के पार्टी के कई नेता अभी सामने आने वाले हैं। ये तो सीट अनाउंसमेंट शुरू हुआ है और अभी कांग्रेस, एनसीपी और उद्धव ठाकरे की शिवसेना, इन तीनों के बीच कोई कोऑर्डिनेशन ग्राउंड पे नहीं है। ग्राउंड पर जब कोऑर्डिनेशन की बात आएगी तो फिर वही स्थिति होगी जो indi alliance का दूसरे राज्यों में लोकसभा चुनाव के समय हुआ था।
राइट,
बिल्कुल, मतलब कुल मिला के समझे तो आदित्य ठाकरे इस बार का चुनाव हार जाए तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। बहुत बहुत धन्यवाद सर आप दोनों का।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के मद्देनजर महाविकास अघाड़ी के बीच अभी भी कुछ सीटों पर पेच फंसा हुआ है। एमवीए में अंतिम रूप से सीटों के बंटवारे को लेकर लगातार बातचीत भी जारी है। इस बीच कांग्रेस नेता बाला साहब थोराट ने कहा कि शरद पवार साहब की समाजवादी पार्टी से बातचीत होने वाली है। अब सपा के साथ क्या डील होती है ये तो देखना दिलचस्प होगा, पर सीट बंटवारे के साथ उम्मीदवारों की लिस्ट भी अब आपसी कलह की वजह बन गई है। तो महाराष्ट्र चुनाव पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।